हेलो दोस्तों, आज का जो ICC academy Arabian T twenty league का जो international warriors versus valley boys के बीच में जो मैच होने वाला है उसके बारे में दोस्तों हम यहाँ पे रिव्यू करने वाले हैं। दोस्तों इस मैच के अंदर बाकी कुछ तो है नहीं, आ, सामने जो इंटरनेशनल वॉरियर्स के अंदर बहुत सारी न्यूज़ चेंजेस आपको देखने को मिलने वाले हैं। सारा का सारा दोस्तों इतना अच्छी ऑप्शन नहीं रहने वाली, बाकी लाइनअप तो आ ही चुकी है। तो दोस्तों इनके जो रिकॉर्ड रहे हैं पहले मैं आपको वो दिखा दे देता हूँ क्या कुछ रहा है, और इंटरनेशनल वॉरियर्स के न्यू प्लेयर्स का रिकॉर्ड क्या कुछ रहा है वो भी आपको यहाँ पे बता दे देता हूँ। तो उसके बाद में हम यहाँ पे ड्रीम इलेवन की टीम क्रिएट करने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों अगर इंटरनेशनल वॉरियर्स की अगर प्लेइंग इलेवन के बारे में बात करूँ तो निजाकत अली दोस्तों इनकी जो बैटिंग लाइनअप है उसके बारे में मैं थोड़ा सा श्योर नहीं हूँ कि कौन सा प्लेयर्स कहाँ पे खेलने वाला है। निजाकत अली का लास्ट पाँच छः इनिंग्स का रिकॉर्ड मैंने देखा है तो एक दो मैचेस के अंदर इन्होंने ओपनिंग की है। टोटल 133 मैच खेल चुके हैं, 1709 रन मात्र इनके नाम रहे हैं, जिनमें से दो पारियां आई है 35 और 36 रन की। उसके अलावा रिसेंटली इतनी अच्छी फॉर्म भी नहीं है। और दोस्तों अगर रिसेंटली रिकॉर्ड देखें तो 133 मैच के अंदर 1709 रन मात्र 16-17 की एवरेज इनकी रहती है। अवतार सिंह का रिकॉर्ड नहीं मिला है मुझे, अगर मिलेगा तो मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर भेज दूंगा। तीनों स्टैन की बात करें बैटिंग और बॉलिंग दोनों करने वाले हैं। 24 मैच के अंदर 518 रन 14 विकेट इनके नाम रहे हैं। वरुण कुमार नंबर चार के ऊपर खेल रहे हैं। बाकी अगर रिकॉर्ड देखें तो दोस्तों लास्ट मैच के अंदर जरूर ये फ्लॉप रहे थे, लेकिन कुछ ना कुछ स्कोर आपको करके दे सकते हैं। एम फारूक मोबिन की बात करें तो दोस्तों ये भी इतनी अच्छी ऑप्शन नहीं रहेगी, लेकिन दोस्तों लास्ट पाँच इनिंग्स के अंदर दो फिफ्टी इन्होंने लगाई हुई, लेकिन वो सामने क्लब जो रहा था वो वीक स्क्वाड रही थी, उनके सामने लगाया था। तो चालीस मैच के अंदर पाँच सौ पचानवे रन इनके नाम रहे हैं। एस वी आर की बात करें दोस्तों सुरेश वी आर अभी तक पंद्रह मैच खेल चुके हैं, छियासी रन मात्र इनके नाम रहे, कोई विकेट नहीं मिला है। फर्स्ट मैच के अंदर जरूर इन्होंने पाँच सात रन बनाए थे उस मैच के अंदर, उसके बाद में बहुत सारे लोगों ने इनको पिक कर रखा था, लेकिन दोस्तों इतना अच्छा रिकॉर्ड इनका नहीं है, बिल्कुल ही बैकवर्ड स्क्वाड आप इसको मान सकते हो। कि साबिर अली की बात करें इनको आप थोड़ा सा अच्छा ऑप्शन मान सकते हो, क्योंकि ये आपको बॉलिंग भी करके देने वाला है। बीस मैच के अंदर दो सौ अस्सी रन सत्ताईस विकेट इनके नाम रहे, बॉलिंग आपको ये करके देगा। वीर राणा की बात करें दोस्तों ये बॉलिंग रिसेंटली कर नहीं रहे हैं, बैटिंग इनसे करवाई जा रही है। ग्यारह मैच के अंदर एक सौ बावन रन आठ विकेट इनके नाम रहे हैं। ए माहेश्वरी को आप यहाँ पे रख सकते हैं क्योंकि ये आपको बॉलिंग करके देंगे। लास्ट मैच के अंदर एक विकेट भी इन्होंने निकाला था। ग्यारह मैच के अंदर अभी तक दस विकेट इनके नाम रहे हैं। सादात हुसैन तेईस मैच के अंदर चौबीस विकेट इनके नाम रहे हैं। अगर ये दोस्तों यहाँ पे इंटरनेशनल वॉरियर्स अगर पहले बॉलिंग करती है तो इनके बॉलर्स को एक आधा विकेट मिलने के चांस यहाँ पे बन सकते हैं। बाकी इनकी बैटिंग देख सकते हो आप यहाँ पे इतना क्या कुछ रिकॉर्ड रहा है, इसके हिसाब से आप यहाँ पे टीम ही क्रिएट कर सकते हो। अमित प्रवीण कुमार लास्ट मैच खेले थे, एक विकेट निकाला था, तीन मैच अभी तक खेल चुके हैं, टोटल चौंतीस रन और एक विकेट इनके नाम रहा है। बाकी दोस्तों वैली बॉयज़ के बारे में बात करें स्ट्रॉन्ग स्क्वाड रही लास्ट मैच के अंदर भी आपने इनकी परफॉर्मेंस देखी थी। मोहसिन मतलब दोस्तों ओपनिंग करेंगे, लास्ट मैच के अंदर फिफ्टी लगाई थी, सेकंड थर्ड लास्ट मैच के अंदर एक सेंचुरी भी इन्होंने लगाई हुई है। बात साथ में दोस्तों आपको बॉलिंग भी करके देने वाले हैं। महफूज इलाही की बात करें दोस्तों रिसेंटली इनकी भी परफॉर्मेंस जो रही है अच्छी रही है, सामने बॉलिंग भी नहीं रहने वाली तो इनकी चलने की संभावना इस मैच के अंदर पूरी पूरी रहने वाली है। दानिश अहमद की बात करें तो ये प्रॉपर बॉलर नहीं रहते हैं, चौरानवे मैच के अंदर चौबीस विकेट इनके नाम रहे। लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट निकाल गए थे। इस मैच के अंदर भी चांस बन रहे हैं कि ये आपको बॉलिंग भी करके देने वाले हैं। रिसेंटली दोस्तों बैटिंग साइड से इनकी जो परफॉर्मेंस रही है वो शानदार रही है। उस्मान मसूद दोस्तों इस मैच के अंदर खेलने आए हैं, ये बैटिंग और बॉलिंग दोनों आपको करके देने वाले हैं। अटैकिंग प्लेयर रहेंगे, नंबर तीन चार के ऊपर ही खेलने वाले हैं। दानिश अहमद से ऊपर भी आ सकते हैं, लेकिन इनका जो श्योरली सपोर्ट रहता है वो नंबर चार रहता है। उन्नीस मैच के अंदर आठ सौ तेईस रन पंद्रह विकेट इनके नाम रहे, बॉलिंग भी आपको करके देंगे। साकिब अमीन की बात करें, लास्ट मैच के अंदर बॉलिंग की थी, एक विकेट निकाला था, बैटिंग साइड से छः रन छः रन बना के जल्दी आउट हो गए थे। मूसा बेनजीर की बात करें दोस्तों, इनके ऊपर मैं श्योर नहीं हूँ कि ये आपको बैटिंग और बॉलिंग कहाँ करने वाले हैं। अड़तीस मैच के अंदर ग्यारह सौ सत्ताईस रन अठारह विकेट इनके नाम रहे दोस्तों, ये बॉलिंग भी कर सकते हैं। सामने बहुत ज़्यादा वीक स्क्वाड रहेगी तो इनको विकेट मिल सकते हैं। मैं इसके बारे में श्योरली नहीं बता सकता कि कौन सा बॉलर इस मैच के अंदर कितने ओवर करने वाला है। हो सकता है इनके जो की बॉलर्स रह सकते हैं वो इस मैच के अंदर बॉलिंग भी ना करें। माजिद मंजूर दोस्तों ये विकेट कीपर रहने वाले हैं। इस मैच के अंदर लास्ट मैच के अंदर नंबर चार पाँच के ऊपर खेले थे। इस मैच के अंदर नंबर थोड़ा सा इनका नंबर जो रहेगा वो नंबर डाउन रहने वाला, क्योंकि उस्मान मसूद इस मैच के अंदर खेल रहे हैं तो वो प्रॉपर नंबर चार के ऊपर खेलते हैं। उस्मान त्राम्बू एक के विकेट टेकर बॉलर रहेंगे, बैटिंग भी ये कर लेते हैं, लेकिन लास्ट दोनों मैच के अंदर दो दो विकेट इनके नाम रहे। जयदवानी दोस्तों ये ऑलराउंडर रहते हैं, लेकिन बॉलिंग रेगुलर नहीं करते हैं। बॉलिंग ऐसा मान के चलिए बॉलिंग करते ही नहीं है। एक सौ ग्यारह मैच के अंदर पच्चीस सौ पंद्रह रन तीस विकेट इनके नाम रहे हैं। बैटिंग भी बहुत कम चांस रहेंगे कि इनकी आ जाए। हुमायूं बजाज दोस्तों ये ऑलराउंडर नहीं है, ये एज ए बैट्समैन ही खेलते हैं, एक आधा ओवर कर सकते हैं। लास्ट मैच के अंदर एक ओवर इनसे करवाया था, तो हो सकता है इस मैच के अंदर भी इनसे बॉलिंग करवाई जा सकती है। मुदस्सिर बासिर ये इनके प्रॉपर बॉलर रहते हैं, अठहत्तर मैच के अंदर बहत्तर विकेट इनके नाम रहे हैं। लास्ट मैच के अंदर कोई विकेट नहीं मिला था, इस मैच के अंदर खेलने आए। लास्ट मैच जो खेला था ड्रीम इलेवन के अंदर उसके बारे में मैं यहाँ पे बात कर रहा हूँ। लास्ट मैच के अंदर ड्रॉप ये रहे थे। यहाँ पे तो इनके हिसाब से आप यहाँ पे टीम क्रिएट कर सकते हैं। बाकी एक्स्ट्रा प्लेयर्स का देखने का कोई मतलब ही नहीं है, लाइनअप भी ऑलरेडी आ चुकी है। दानिश हाफिज को मैं यहाँ पे पिक कर लेता हूँ, बॉलिंग भी करके दे सकते हैं, साथ में आपको बैटिंग तो करके देंगे ही। एम मंजूर को अगर बात करें दोस्तों तो इनको अगर आप यहाँ पे ड्रॉप करना चाहें तो आप इनको ड्रॉप भी रख सकते हैं, क्योंकि सामने जो स्क्वाड रहेगी तो इनकी बैटिंग आने के चांसेस बहुत ही कम है रहने वाले हैं। इनकी जगह दोस्तों अगर आप यहाँ पे किसी बॉलर्स को अगर आप यहाँ पे पिक करते हो थोड़ा सा आपके लिए एडवांटेज रह सकता है। अगर यहाँ पे इंटरनेशनल वॉरियर्स पहले बॉलिंग करती है तो बॉलर्स को इनके जो बॉलर्स रहेंगे इंटरनेशनल वॉरियर्स के, उनके हाथ में एक आधा विकेट लगने के चांसेस बन सकते हैं। बाकी वैली बॉयज तो श्योर है कि इस मैच के अंदर विन करने वाली है। यहाँ पे दोस्तों बैटिंग डिपार्टमेंट की बात करें, महफूज इलाही ओपनिंग करने वाले हैं, अच्छी ऑप्शन रहेगी। उस्मान मसूद दोस्तों ये बैटिंग और बॉलिंग आपको दोनों करके देंगे, नंबर चार के ऊपर खेलने वाले हैं। यहाँ पे दोस्तों अगर दूसरे प्लेयर्स की बात करें तो एच बेजाज बचते हैं, एम बेनजीर बनते हैं तो इनसे एक आधा ओवर करवाया जा सकता है, तो इनके ऊपर थोड़ा सा रिस्क ले लीजिएगा, थोड़ा सा अच्छा ऑप्शन आपके लिए रहने वाला है। क्योंकि दोस्तों महफूज अगर विकेट कीपिंग ऑप्शन से देखें तो मंजूर की तो बैटिंग आनी बहुत ही मुश्किल यहाँ पे रहने वाली है। अगर चेज करते हैं तो भी चेज करते हैं तो, तो इनकी बिल्कुल ही नहीं आने वाली, हंड्रेड के आसपास ही स्कोर आपको इस मैच में देखने को मिलने वाला है। बाकी दोस्तों ऑलराउंडर्स की अगर बात करें तो मैंने यहाँ पे ऑलराउंडर्स में से चार ऑलराउंडर्स को पिक किया है। मोहसिन मत्तो दोस्तों तो ओपनिंग करेंगे, साथ में आपको बॉलिंग भी करके देने वाले हैं। ऐसा मैं इनकी बात करें दोस्तों ये लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाला था, बॉलिंग आपको करके देने वाले हैं इस मैच के अंदर।
एस बी आर की बात करें दोस्तों, एस बी आर इतनी अच्छी ऑप्शन नहीं रहने वाली। अगर आप यहाँ पे टी स्टेन को आप अगर आप यहाँ पे रखना चाहें तो ये थोड़ी सी अच्छी ऑप्शन रह सकती है, क्योंकि दोस्तों टी स्टेन थोड़ा सा टॉप ऑर्डर के अंदर बैटिंग भी कर लेते हैं और बॉलिंग भी करते हैं। बॉलिंग के अंदर भी दोस्तों इनके पास में अच्छे खासे विकेट रहे हैं। रिसेंटली जो C B F S T ten T twenty league हुई थी उसके अंदर भी इन्होंने विकेटें निकाले थे, वहाँ पे बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेते हैं। श्रेयस वी आर को पिक मत कीजिए दोस्तों, क्योंकि मात्र अठारह मैच खेल चुके हैं, अस्सी रन भी अभी तक नहीं बना पाए हैं। ए माहेश्वरी अच्छी ऑप्शन रहेगी, लास्ट मैच के अंदर एक विकेट निकाला था। स्पिनर्स रहेंगे दोस्तों, हो सकता है इस मैच के अंदर पूरे चार ओवर भी आपको करके दे सकते हैं। एस हुसैन इस मैच के अंदर खेलने आए हैं, ये बॉलर रहेंगे दोस्तों, साथ में बैटिंग भी ये कर लेते हैं। अगर बॉलिंग के अंदर दोस्तों अगर इंटरनेशनल बॉलर पहले बॉलिंग करते तो इनके चांसेस रहेंगे कि एक आधा विकेट आपको ये लेके दे सकते हैं। बॉलिंग डिपार्टमेंट की बात करें तीन बॉलर्स को यहाँ पे पिक किया है। उस्मान तरम्बू इनके की बॉलर्स रहेंगे, पूरे चार ओवर करेंगे। ऐसा नहीं दोस्तों इस मैच के अंदर खेलने आए हैं, इनका रिकॉर्ड भी अच्छा रहा है। अगर यहाँ पे इंटरनेशनल बॉलर पहले बॉलिंग करते तो इनके हाथ में विकेट लगने के चांसेस भी रहने वाले हैं। यहाँ पे दोस्तों तीसरे ऑप्शन की बात करें तो वो रहने वाले हैं एम बासिर। वेले बॉयज़ की तरफ से दोस्तों ये पूरे चार ओवर करने वाले हैं और रिसेंटली अगर रिकॉर्ड देखें तो रिकॉर्ड भी इनका अच्छा रहा है। लास्ट मैच के अंदर इनको विकेट नहीं मिला था, लेकिन इस मैच के अंदर विकेट मिल जाएगा इनको, क्योंकि सामने स्क्वाड भी जीरो के बराबर आप इनको मान सकते हैं। बाकी दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए अगर देखें तो मोहसिन मत्तो कैप्टन के लिए अच्छी ऑप्शन रहने वाली है। वाइस कैप्टन आप दोस्तों दानिश हाफिज़ को यहाँ पे ट्राई कर सकते हैं। इनके अलावा दोस्तों आप यहाँ पे उस्मान तराबू को भी कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ट्राई कर सकते हैं, ये भी अच्छी ऑप्शन रहने वाली है। थोड़ा बहुत रिस्क लेना चाहें तो उस्मान मसूद के ऊपर ले सकते हैं, क्योंकि ये टॉप ऑर्डर के अंदर बैटिंग भी करते हैं, साथ में ये बॉलिंग भी आपको करके देने वाले हैं। इनके अलावा दोस्तों अगर कोई अपडेट रहा या फिर कोई भी न्यू प्लेयर आया तो उसका रिकॉर्ड मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट करवा दूंगा। फिलहाल के दोस्तों यही टीम रहने वाली है। इस इस टीम का मेरा जो कैप्टन रहने वाला है एम मत्तू और।